एक बड़े बर्थडे बैश में यह है deepika padukone की एंट्री। जहां दीपिका हो वहां कैसे ना हो रणवीर, तो ये रहे ranveer singh. लेकिन बड़ी खबर यह है कि रणवीर दीपिका की मौजूदगी वाली पार्टी में एंट्री मारी anushka sharma ने और अपनी एक्स फ्लेम anushka sharma की मौजूदगी में रणवीर दीपिका का bollywood के एक बड़े बर्थडे बैश में नजर आना बना गया है एक बड़ी हेडलाइन, क्योंकि पिछले कई दिनों से खबरें आती रही थी कि जहां dil dhadakne do के सेट पर रणवीर और फिल्म की उनकी को एक्ट्रेस अनुष्का के बीच कोई केमिस्ट्री नजर नहीं आ रही। दो स्टार्स अपने सीन के बाद एक दूसरे से बात करना तो दूर, एक दूसरे की तरफ देखते भी नहीं है। वहीं लगातार ऐसी खबरें आ रही थी कि इसके पीछे की वजह खुद deepika padukone है, जो रणवीर को उनके एक्स से दूर रखना चाहती हैं। लेकिन इतने कॉम्प्लिकेटेड कॉम्बिनेशन वाले ये स्टार्स रिसेंटली नजर आए रितेश सिधवानी के ग्रैंड बर्थडे बैश पर, जहां अनुष्का का अलग आना तो ऑब्वियस था, पर गौर करने वाली बात यह है कि यहां शायद मीडिया के अटेंशन से बचने के लिए ही रणवीर और दीपिका ने ली अलग अलग एंट्री। वेल, ये तो पार्टी के बाहर का नजारा था, पर हम वादा करते हैं आपको जल्द ही ये जरूर बताएंगे कि पार्टी के अंदर रणवीर के एक्स अनुष्का की मौजूदगी में दीपिका और रणवीर की केमिस्ट्री कौन सा नया रंग दिखा रही थी। फिलहाल चलिए आपको इस पार्टी में नजर आए बाकी गेस्ट से मिलवा दिया जाए। तो बता दें कि यहां नजर आए कई दिग्गज सेलिब्रिटीज करण जौहर, प्रियंका चोपड़ा, जावेद अख्तर, फरहान अख्तर, अनिल कपूर, विशाल भारद्वाज, अरबाज खान एंड मलाइका अरोरा खान, सोहेल खान, शिल्पा शेट्टी, कंगना रनौत, इमरान खान, आदित्य रॉय कपूर और सिद्धार्थ मल्होत्रा जैसे कई bollywood स्टार्स। लेकिन इन तमाम स्टार्स की मौजूदगी में सबसे ज्यादा लाइमलाइट बना गया ranveer singh, deepika padukone और anushka sharma का एक ही छत के नीचे आना। ऐसे में इस पार्टी में इन तीनों स्टार्स का साथ होना वाकई बड़ी बात है, क्योंकि अगर इस पार्टी में रणवीर दीपिका के लिए कोजी नजर आते हैं और अनुष्का के लिए नजर आती है उनकी बेरुखी, तो दीपिका के प्रेशर में आकर जोया की फिल्म dil dhadakne do पर अनुष्का को इग्नोर करने की खबरें सच साबित हो जाएंगी। और अगर वो रितेश की इस पार्टी में अनुष्का से फ्रेंडली नजर आते हैं तो दीपिका हो सकती है नाराज। पर रणवीर ने क्या चुना, ये जानने के लिए करना पड़ेगा थोड़ा और इंतजार। For Abhishek Singh, Zoom Mumbai.